नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा पर जायंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मोनू चहल। भाई ipl 2024 में मजा बड़ा आ रहा है यार, शायद होपफुली आपको भी आ रहा होगा, क्योंकि हर मैच ऐसे लगता है कि यार ये वाला मैच इस वाले मैच से अच्छा था, क्योंकि एक्साइटमेंट इतना मिलता है ना, मजा आ जाता है यार। और अनप्रडिक्टेबल, जिससे हम सोचते हैं कि यार ये वो खास हो जाता प्लेयर। अब आपने देखा रियान पराग, बड़े सवाल उठे थे, रियान पराग ने क्या बैटिंग की है, मजा आ गया यार। तो इसीलिए ipl में जो कहते हैं ना, ipl का ऐसा खेल जहां सारी प्रेडिक्शन फेल हो जाती है यार, कुछ भी कर लो। लेकिन अब देखिए एक और बड़ा शानदार मैच आपके सामने आने वाला है, वो होगा मैच लखनऊ में, नवाबों के शहर में, यानी कि पीबीकेएस, पंजाब किंग्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच मुकाबला खेला जाएगा। और ये मैच नंबर 11 यानी कि एक और एक ग्यारह, और लखनऊ का Ekana Stadium बिल्कुल तैयार है दोनों टीमों के लिए। तो लखनऊ की pitch report क्या कहती है, दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, वेदर रिपोर्ट क्या कहेगी वो भी हम आपको बताएंगे, और हेड टू हेड में कौन सी टीम आगे है और कौन सी टीम पीछे है वो भी बताएंगे। और अगर आप फैंटेसी टीम बनाना चाहते हैं तो आपको यही बताएंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाएं। तो अंत तक ये वीडियो जरूर देखें। और सबसे पहले बात करते हैं भाई लखनऊ की। अब लखनऊ नवाबों का शहर है, यहाँ पर आपको हर चीज़ की वैरायटीज़ मिलती हैं, तो ये मैच भी आपको अच्छा मुकाबला देखने को मिल सकता है दोनों टीमों के बीच, क्योंकि कॉन्टेस्ट बड़ा ज़बरदस्त होगा। एक तरफ एक तरफ kl rahul तो दूसरी तरफ शिखर dhawan. भाई मैदान है इकाना, तो शिखर dhawan एंड कंपनी सोचती होगी कि ये मैच जीत कर आना, लेकिन कैसे जीतेंगे उसके लिए नजर डालते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है। सबसे पहले बात करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की कि वो किस कॉम्बिनेशन के साथ जाएंगे। लखनऊ की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें तो kl rahul जो कि कैप्टन विकेट कीपर होंगे, Quinton de Kock, Devdutt Padikkal, Ayush Badoni, Marcus Stoinis जो कि इस मिडिल ऑर्डर को थोड़ा स्टेबिलिटी देते हैं क्योंकि गेंद भी करते हैं और बैटिंग भी करते हैं। निकोलस पूरन वहां होंगे और पूरन तो देखिए आग लगाते हैं जब बैटिंग करते हैं। कुणाल पांड्या, रवि बिश्नोई जो कि बड़े अच्छे गेंदबाज हैं, विकेट्स भी लेकर जाते हैं। मोहसिन खान, नवीन उल हक जो इस टीम के फ्रंटलाइन गेंदबाज है, और यश ठाकुर। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन होने वाली है लखनऊ सुपर जायंट्स की। लेकिन लखनऊ भी ना अब तक एक मुकाबला खेली है और लखनऊ सुपर जायंट्स का अगर आप पहला मैच देखेंगे तो उनको हार मिली थी, राजस्थान रॉयल्स ने उनको हराया था। और यहाँ पर आप ये भी देखेंगे प्लेइंग इलेवन में अच्छे नाम हैं लेकिन उस तरीके से फायर नहीं किए थे, चाहे क्विंटन डिकॉक हो, उन्होंने रन नहीं बनाए थे। लेकिन पीबीकेएस अब पंजाब किंग्स ने अब तक दो मुकाबले खेले जिसमें एक में उनको जीत मिली है, एक में हार मिली है। और पीबीकेएस पिछला मुकाबला आरसीबी से उनके घर पर हार के आई थी, यानी कि बेंगलोर के मैच में पंजाब किंग्स की हार हुई थी। तो पंजाब किंग्स क्या उसी कॉम्बिनेशन के साथ जाएगी या उसमें कुछ बदलाव करेगी? तो पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है उस पर एक नजर डालते हैं। पंजाब के संभावित प्लेइंग इलेवन की बात करें तो शिखर dhawan जो कि कैप्टन इस टीम के, Jonny Bairstow, Sam Curran, Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Shashank Singh, Harpreet Brar जो पिछले मैच में बड़े शानदार गेंदबाजी की थी, हर्षल पटेल, कगिसो रबाडा, राहुल चाहर और अर्शदीप सिंह। तो ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है अगर हम पंजाब किंग्स की बात करें। लेकिन पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन में आपने देखा होगा कि भाई जो सबसे बड़ी ताकत इस टीम की वो है उनका टॉप ऑर्डर, जिसमें शिखर dhawan और प्रभ सिमरन सिंह का ये है कि एज ए इंपैक्ट खेले थे, लेकिन सबसे जो बड़ा कंसर्न है वो है जोनी बेस्टो। ये जोनी जोनी क्या हो गया यार, इनको ये रन ही नहीं बना रहे हैं यार। आ, पहले मैच में आठ फिर नौ, इससे ऊपर ही नहीं जा पा रही इनकी गाड़ी। तो क्या जोनी बेस्टो को बाहर किया जाएगा? अगर बाहर करेंगे तो क्या सिकंदर रजा को टीम में लेकर आएंगे? क्योंकि सिकंदर रजा एक अच्छे प्लेयर है जो बैटिंग भी अच्छा करते हैं, बॉलिंग भी अच्छा करते हैं। हो सकता है ये एक चेंज देखने को मिले। अगर मेरी तो यही राय है कि भाई आप प्रभ सिमरन से ओपन करा लीजिए शिखर धवन के साथ, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन होगा, और शायद हो सके तो जोनी बेस्टो की जगह सिकंदर रजा को आप टीम में शामिल कर सकते हैं। लेकिन इनकी अच्छी बात क्या है, इनका मिडिल ऑर्डर ने इस बार फायर किया है, चाहे इसमें सैम करन हो, सैम करन ने एक मैच में 63 बनाए थे फर्स्ट मैच में और वो मैच के हीरो बने थे, और लियम लिविंगस्टोन का परफॉर्मेंस क्या कहता है इस पर भी बहुत कुछ डिपेंड करेगा। एक अच्छी पारी आई लेकिन पिछले मैच में थोड़ा फ्लॉप रहे थे। तो जितेश शर्मा वैसे भी अच्छा बैटिंग करते हैं, वो कहते हैं ना कि स्ट्रॉन्ग फिनिशर भी हैं, इनिंग को अच्छा पेस करना जानते हैं, फिनिश करना जानते हैं। तो इन तीन खिलाड़ियों पर सबकी नजरें रहेंगी कि जितेश, लियम लिविंगस्टोन और सैम करन कैसा फिनिश करते हैं। अब दूसरी तरफ देखिए लखनऊ सुपर जायंट्स। अब लखनऊ के लिए kl rahul एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको जिनके ऊपर टीम का भार भी है और उनको रन भी बनाने पड़ेंगे अगर अच्छा करना है तो। LSG को अगर इस मैच में जीत चाहिए, पंजाब को हराना है, तो उनके जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है क्विंटन डिकॉक, अब इनका फॉर्म थोड़ा सा दिक्कत है यार, क्योंकि आउट ऑफ फॉर्म दिखे थे पहले मैच में। अब इनको किस तरीके का स्टार्ट देते हैं, क्या इस टीम में मौका मिलेगा, या फिर हो सकता है कायल मेयर्स को ही मौका दे दे, बट शायद हो सकता है एक मैच और देके देख लीजिए क्विंटन डिकॉक क्या करते हैं, क्योंकि विकेट कीपर तो अच्छे हैं, अगर उन्होंने बैटिंग अच्छी की तो फिर बल्ले बल्ले है। और मार्कस स्टोनिस का भी देखना पड़ेगा, क्योंकि इनके पास मार्कस स्टोनिस और निकोलस पूरन दो धाकड़ बल्लेबाज हैं और ये अच्छा फिनिश करना जानते हैं। तो इस पॉसिबल प्लेइंग इलेवन आप देख रहे हो कि रवि बिश्नोई भी हैं इसमें। रवि बिश्नोई का भी बड़ा अच्छा रहता है क्योंकि वो गेंद अच्छा करते हैं। और तेज गेंदबाजी की बात की जाए तो वहां पर मोहसिन खान, नवीन उल हक और यश ठाकुर, इन तीनों से बड़ी उम्मीदें रहेंगी। और लखनऊ का जो प्लेइंग इलेवन है उसमें आप देख भी रहोगे ऐसे दो तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो सिंगल हैंडली मैच जिता सकते हैं। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट अब ये भी हो जाता है कि भाई ये दोनों टीमें, एक पंजाब जिन्होंने दो मैच खेले हैं, एक में जीत एक में हार, और लखनऊ सुपर जायंट्स को पहली जीत का इंतजार है, यानी कि वो जो क्या तलाश वो पूरी होगी पंजाब के साथ। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करेगा पिच क्या कहती है। जो लखनऊ की जो पिच है Ekana Stadium की, उस पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। तो एक नजर डालते हैं लखनऊ की इकाना क्रिकेट स्टेडियम की pitch report पर। देखिए ये विकेट टिपिकल ipl पिच होने वाली है। इकाना क्रिकेट स्टेडियम की पिच हमेशा से ही गेंदबाजों के लिए अनुकूल मानी जाती है। यहाँ पर स्पिनर्स को काफ़ी मदद मिलती है। हालांकि जो इनिशियल फेज है बल्लेबाज तेजी से रन बना सकते हैं पावर प्ले में, लेकिन जैसे जैसे खेल आगे बढ़ेगा वैसे वैसे स्पिनर को मदद मिलना शुरू हो जाएगा। पिछले ipl 2023 की बात करें तो इस मैदान पर गेंदबाजों का ही बोलबाला रहा था और यहाँ का औसतन स्कोर एक सौ छियालीस, एक सौ पचास के आसपास का रहता है। इस मैदान पर अब तक नौ टी ट्वेंटी मैच खेले जा चुके हैं और इन मैचों में पहली पारी का जो एवरेज स्कोर है वो 150 का है, जबकि सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 130 के आसपास का है देखा जाए तो। तो देखिए इस पिच की खास बात यह है कि जैसे इनिशियल फेज में वो अटैकिंग मोड के दोनों बैट्समैन हैं, दोनों टीमों की तरफ देखोगे तो वहां पर शिखर धवन, प्रभ सिमरन सिंह, जॉनी बेस्टो तीनों ही अच्छे बैट्समैन हैं जो अटैक करना जानते हैं। उस तरफ और भी खूंखार बैट्समैन हैं जिसमें कि आप देखोगे तो काइल मैर्स अगर उनको मौका मिले तो वो खेलेंगे, नहीं तो क्विंटन डिकॉक जैसा आगाज करते मजा आता है उनकी बैटिंग देखकर, तो ये विकेट शूट करेगी पावर प्ले में। अगर जिसने अच्छे रन बनाए उस टीम को थोड़ा एज मिल जाएगा। तो ये इस पिच की खास बात है। अब भाई हेड टू हेड क्या कहते हैं दोनों टीमों के, जो ipl में अब तक कितनी बार इनका आमना सामना हुआ और किस टीम ने ज्यादा बाजी मारी है वो भी देख लेते हैं head to head. LSG versus Punjab की बात की जाए, ipl हेड टू हेड अब तक कुल तीन मुकाबले हुए हैं, जिसमें लखनऊ ने दो मुकाबले जीते हैं और पंजाब ने एक मैच जीता है। यानी कि इस साल तो वैसे पहला मैच खेलेंगी दोनों टीमें आपस में आपको भिड़ती हुई नजर आएंगी, लेकिन जो ट्रैक रिकॉर्ड है अब तक तीन ही मुकाबले हुए हैं जिसमें LSG ने दो में बाजी मारी, पंजाब ने एक में बाजी मारी। लेकिन अब पंजाब इस मार्जिन को बराबर कर सकती है, लेकिन है बड़ा चैलेंज वाकई, क्योंकि पंजाब का इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस इनके लिए एक कंसर्न है। और अब नजर डालते हैं उस बात पर, वो कहते हैं ना कि वेदर, क्या वेदर साथ देगा क्रिकेट के फैंस के लिए? सबसे बड़ी चीज़ तो यही है कि भाई कहीं वेदर ना दगा दे दे। तो वेदर रिपोर्ट क्या कहती है उस पर एक नज़र डालते हैं। शनिवार को यह मुकाबला खेला जाएगा लखनऊ सुपर जायंट्स और पंजाब के बीच। तो मैच के मौसम की बात करें तो उस दिन तो मैच शुरू होने पर लखनऊ में तापमान 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। बाद में मैच के दौरान ये 27 डिग्री तक हो सकता है और ठंड भी हो सकती है। बारिश की कोई संभावना नहीं है, जबकि नमी सिर्फ फोर्टी परसेंट के आसपास ही रही रहेगी। तो यानी कि अच्छी बात क्या है कि क्रिकेट के फैंस के लिए एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल सकता है, पूरा मैच देखने को मिल सकता है। तो बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है क्रिकेट फैंस के लिए कि दोनों टीमें के बीच एक अच्छा कॉन्टेस्ट देखने को मिल सकता है। और उम्मीद करते हैं कि हाई स्कोरिंग गेम हो और जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करे वो अच्छी बल्लेबाजी करे, 180 190 तक स्कोर पहुंचाए, क्योंकि पिछले सीजन हमने देखा था ये बड़ी खतरनाक विकेट थी, यहाँ पर तो 140 150 बड़ा मुश्किल हो गया था बनाना। लेकिन क्वालिटी जिसके पास स्पिन अटैक अच्छा होगा वो टीम थोड़ा सा कहते हैं बेहतर खेलेगी, क्योंकि देखिए लखनऊ सुपर जायंट्स के पास देखें तो रवि बिश्नोई नाम का एक अच्छा गेंदबाज है जो चार ओवर में सिर्फ 30-32 रन देगा और 2-3 विकेट पक्का लेगा। तो इस गेंदबाज की एक खास बात है। लेकिन दूसरी तरफ देखोगे तो उस तरफ कोई बड़ा नाम नहीं है। जैसे आप देखोगे हर टीम के पास या तो रवि बिश्नोई या यूजी चाहल, या फिर आप देखोगे हर टीम के पास महेश तीक्ष्णा जैसे गेंदबाज हैं, दिल्ली में कुलदीप यादव हैं। लेकिन पंजाब की दिक्कत यह है कि इनके पास उस तरीके का नाम नहीं है स्पिनर्स का। लेकिन हरप्रीत बरार ने जो पिछले मुकाबले में बेंगलोर की पिच पर जो कमाल किया था, मजा आ गया था उनके फिगर देखकर। आप देख भी रहोगे चार ओवर में सिर्फ तेरह रन देकर दो विकेट झटके थे। ये फिर से एक ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं इस टीम के लिए, पंजाब के लिए, और मजा बड़ा आएगा इन दोनों टीमों के बीच। वैसे अब देखा जाए दोनों टीमों को अगर कंपेयर करोगे भाई पंजाब वर्सेस LSG को, तो पंजाब की टीम की अच्छी बात क्या है कि उनका मिडिल ऑर्डर है, लेकिन बुरी बात क्या है, Jonny Bairstow out of form. Number two चीज़ क्या है, अर्शदीप का दिक्कत है कि वो जो डेथ के ओवर है उसमें बड़ी पिटाई होती है यार। अब क्या डेथ कगिसो रबाडा वो भी बड़े महंगे साबित रहते हैं, सैम करन उनका भी एवरेज अगर आप देखो दस से ऊपर चला जाता है। तो ऐसे में क्या नाथन एलिस को इस मुकाबले में मौका मिलेगा? हो सकता है कि उनको मौका मिले, लेकिन इनकी दिक्कत गेंदबाजी है, तो इनको 20-30 रन एक्स्ट्रा बनाने पड़ेंगे क्योंकि LSG को हराने के लिए, क्योंकि LSG बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और उनकी जो बैटिंग है उसमें डेप्थ भी है। तो ऐसे में पंजाब के लिए है थोड़ा चैलेंज मुश्किल, आ, लेकिन देखते हैं मज़ा बड़ा आएगा। और वैसे लोगों जिस आ, वैसे दोस्तों अगर आप प्लेइंग 11 को देखकर अगर आप फैंटेसी टीम बनाना चाहते हैं तो मेरी ये राय है कि आप और क्विंटन डिकॉक पर एक बार फिर से दांव खेल सकते हैं क्योंकि लेफ्ट हैंडर हैं और अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं। अगर उन्होंने स्टार्ट ही अच्छा दे दिया ना, आगाज अच्छा कर दिया, तो फिर बल्ले बल्ले है। क्विंटन डिकॉक जिस तरीके के बैट्समैन हैं और अटैकिंग अप्रोच वो खेलते हैं जिस तरीके से, तो मुझे लगता है सत्तर अस्सी रन की पारी वो खेल सकते हैं। अगर दूसरी तरफ से आप देखोगे तो एक ही टीम के चुन लेते हैं दोनों, क्विंटन डिकॉक और रवि बिश्नोई, ये फैंटेसी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं, मेरी तो ये राय है। लेकिन मुकाबला बड़ा जोरदार होने की उम्मीद है क्योंकि दोनों टीमें चाहेंगी इस मुकाबले को जीतकर, क्योंकि देखा जाए तो वो LSG अभी नीचे है क्योंकि एक ही मुकाबला खेला, पहला हारे हैं, तो वो भी नहीं चाहेगी हारना। और घर पर जब मैच हो तो वैसे भी साइकोलॉजिकल थोड़ा सा प्रेशर रहता है इस टीम पर। लेकिन पंजाब के लिए, पंजाब को जीत चाहिए बॉस, क्योंकि पंजाब के लिए दिक्कत यह है क्योंकि जब वो हारते हैं फिर लगातार हारते हैं। उन्होंने पहला मैच जीता, दिल्ली को हराया, बड़ा मजा आया यार। उसके बाद पंजाब को के पास एक मौका था आरसीबी को हराने का, लेकिन वो मौका उन्होंने हाथ से गंवा दिया था। वहां पे दिनेश कार्तिक हीरो बन गए थे टीम के। लेकिन यहाँ पर फिर से इनके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि लखनऊ को लखनऊ में हराएं, लेकिन वो तभी हरा पाएंगे जब ये टीम एज ए यूनिटी और पोटेंशियल पर खेल दिखाएगी। वो इंडिविजुअल स्कोर नहीं चाहिए पंजाब को, स्कोर चाहिए ऊपर से दो तीन ऐसे बैट्समैन हो जो अच्छा बैटिंग करें, जो थर्टी फोर्टी रन बना के जाए, ये नहीं कि दस पंद्रह बीस। और सबसे दिक्कत ये भी है कि जो कैप्टन शिखर धवन, भाई वो रन तो बना देते हैं पैंतालीस पचास, लेकिन गेंदें ज़्यादा लेते हैं। अब शिखर धवन को थोड़ा सा अटैकिंग क्रिकेट खेलना पड़ेगा, उनको मोड चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि चालीस पैंतालीस पैंतीस गेंद में शिखर धवन को चाहिए बीस गेंदों पर कि वो चालीस पैंतालीस बनाए, ना कि पैंतीस अड़तीस गेंदों पर पैंतालीस बनाए। तो शिखर धवन से एक बार फिर से बड़ी उम्मीद रहेगी इस टीम को। और जॉनी और शिखर धवन ने अगर अच्छा स्टार्ट दे दिया फिर आने वाले बैट्समैनों के लिए चीज़ें आसान हो जाएगी। तो मुझे लगता है इस मैच में रोमांच भी है, एक्शन भी दिखाई देगा और उम्मीद करते दोनों टीमों के बीच एक हाई स्कोरिंग गेम हो और हाई वोल्टेज मुकाबला हो। भाई मुझे तो यही उम्मीद है, आप भी बता दीजिए आपको क्या लगता है कौन सी टीम बाजी मारेगी, लखनऊ या फिर पंजाब का ही वहां पर बोलबाला रहेगा। वो कहते हैं ना चक दे फट्टे नप दे किल्ली, इस बार पंजाब ही जीत सकती है मुकाबला, वो भी हमें बताइए। और अभी तक अगर आपने News Nation और News Nation स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग यूं ही जारी रहेगी। फिलहाल दीजिए हमें इजाजत, और pitch report को लेकर आपकी क्या राय है वो जरूर हमें बताएं।